सत्ताईस हजार करोड़ रुपए इतना पैसा खर्च किया था बीजेपी ने 2019 के लोकसभा इलेक्शंस में। पूरे इलेक्शन का लगभग आधा खर्चा बीजेपी के जेब से आया था। वो इलेक्शन 2019 वाला जो दुनिया के इतिहास में सबसे महंगा इलेक्शन था। वैसे तो इलेक्शन कमीशन के हिसाब से एक सीट पर एक करोड़ रुपए से ज्यादा खर्चा नहीं हो सकता है, पर बीजेपी ने 62 करोड़ रुपए पर सीट खर्चा किया था, क्योंकि स्पेंडिंग लिमिट कैंडिडेट पर होता है, पार्टी पर कोई स्पेंडिंग लिमिट नहीं होता। देखो भाई, इंडिया में पॉलिटिकल पार्टी सबसे ज्यादा आजाद है, ना टैक्स भरना पड़ता है, ना अपने पैसों का हिसाब पब्लिक को बताना पड़ता है। अब आप पूछोगे पर यह पैसा इनके पास आ कहां से रहा है? कहीं George Soros, Chinese president Xi या फिर आईएसआई फंडिंग तो नहीं कर रही है कहीं हमारे पॉलिटिकल पार्टीज का? या हो सकता है कोई अमीर पूंजीपति भर भर के पैसा दे रही हो पॉलिटिकल पार्टी को और फिर पार्टी को जीत के बाद अपने पॉकेट पे रख रही हो। सवाल सही है और सवाल का जवाब है अननोन। कितना मिला ये नोन है, कौन दे रहा है वो अननोन है और अननोन ही रहेगा। 2021-2022 के बीच में पॉलिटिकल पार्टीज की जो दो तिहाई, टू थर्ड जो अर्निंग थी वो अननोन सोर्सेस से थी, और अननोन सोर्स में सबसे बड़ा सोर्स है Electoral Bonds. आपके खाते में दो रुपए अननोन सोर्सेस से अगर आ जाए तो ईडी का रेट पड़ जाए। यहां दो तिहाई, हजारों करोड़ों रुपए के दो तिहाई अननोन सोर्सेस से आ रहे हैं और जनता की हैसियत नहीं है कि पूछ ले कहीं पॉलिटिकल पार्टी से कि भाई तुम्हारा शुगर डैडी है कौन और बदले में तुम सर्विसेज क्या दे रहे हो शुगर डैडी को। 2017 में लाई गई एक चीज ने इस अननोन सोर्सेस को कांट बी नोन से you don't have the right to know बना डाला। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये केंद्र सरकार के वकील यानी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया ने कहा है Supreme Court में कि जनता का हक ही नहीं है, जनता की औकात ही नहीं है। Electoral bonds का मुद्दा कॉम्प्लिकेटेड है और इसीलिए इस एपिसोड में हम यही कोशिश करेंगे कि आपको इसके बारे में नीचे से ऊपर तक फैक्ट बेस्ड सिंप्लीफाइड तरीके से जानकारी दें और यह समझाने की कोशिश करें कि यह matter supreme court of India क्यों अभी सुनवाई कर रही है। तो आज के DESHBhakt के डीप डाइव एपिसोड में Electoral Bonds एक्चुअली है क्या, ये काम कैसे करते हैं, इनकी जरूरत क्यों आन पड़ी और इसके बाद इसमें किस तरीके की प्रॉब्लम्स आई इंट्रोडक्शन के बाद। क्या सिर्फ बीजेपी सरकार को ही इन इलेक्टोरल बॉन्ड से इतना लगाव है या दूसरी पार्टीज का भी अफेयर चल रहा है इसके साथ, और क्यों Supreme Court का जजमेंट इस मैटर में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हमारी Democracy के लिए बहुत इंपॉर्टेंट और अहम है। फर्स्ट फरवरी 2017 को अरुण जेटली सदन में आते हैं और फाइनेंस एक्ट के अंदर बड़े-बड़े अमेंडमेंट्स लेकर आते हैं जिससे Electoral Bonds की स्थापना होती है। इन अमेंडमेंट्स को समझने के लिए हमें Electoral Bonds की एक बेस लेवल अंडरस्टैंडिंग होनी जरूरी है। सोच लीजिए, चिंटू फ्रॉम चंडीगढ़ एक आम नागरिक है, उसे अपनी फेवरेट पॉलिटिकल पार्टी को पैसे देने हैं, पर वो नहीं चाहता है, चिंटू नहीं चाहता है कि किसी को पता चले कि उसने पैसे दिए हैं। इसीलिए या तो वो 2000 रुपए से नीचे डोनेशन कर सकता है विदाउट एनी एक्सप्लेनेशन, चंदा दे सकता है, या फिर Electoral Bonds का इस्तेमाल कर सकता है फॉर हायर डिनोमिनेशन।
आरबीआई एक्ट के अंतर्गत स्थापित किया गया इलेक्टोरल बॉन्ड एक तरीके का करेंसी नोट ही है जो सिर्फ चिंटू और पॉलिटिकल पार्टी ही इस्तेमाल कर सकते हैं। चिंटू अपने पैसे लेकर एसबीआई जाएगा, बोलेगा कि मुझे Electoral Bonds खरीदने हैं। ये बॉन्ड्स अलग-अलग डिनोमिनेशंस में अवेलेबल होते हैं जो शुरुआत तो करते हैं रुपीज वन थाउजेंड से और जाते हैं रुपीज वन करोड़ तक एक बॉन्ड के लिए। चिंटू के ऊपर कोई भी लगाम नहीं है, वो चाहे कितने भी Electoral Bonds खरीदना चाहे खरीद सकता है, दस हजार करोड़ रुपए के भी खरीदना चाहे तो खरीद सकता है। चिंटू अपना केवाईसी वेरिफिकेशन कराएगा और उसे अपने पैसों के बदले में एक इलेक्टोरल बॉन्ड मिलेगा। ये कुछ इस तरीके का दिखता है। यहां बस दो चीजें लिखी रहती हैं कि बॉन्ड को खरीदा किस डेट पर गया था और इस बॉन्ड की वैल्यू क्या है। अब आप सौ रुपए का नोट भी देख लो, इसमें भी ये दो चीजें लिखी होती हैं कि भाई जिस साल आरबीआई ने नोट को इशू किया था और नोट की वैल्यू कितनी है। लेकिन एक और चीज होती है नोट पर, और वो है एक यूनिक कोड। ये ऐसे ही गिबरिश नंबर नहीं है, इससे आरबीआई नोट का हिसाब रख सकती है, उसे ट्रैक कर सकती है। बहुत सारे डिटेल्स इसी नंबर के थ्रू मिल जाते हैं आरबीआई को। Electoral Bonds में भी एक हिडन यूनिक कोड होता है जिससे एसबीआई इस बॉन्ड का हिसाब रखती है। अ, वैसे इसकी तो अपने आप में एक कहानी है कि जो एसबीआई को कंट्रोल करता है, जिसका दबदबा है आरबीआई पर, वो आराम से यह पता लगा सकता है इस कोड के थ्रू कि बॉन्ड्स किसने खरीदे, कितने के खरीदे और किसको दिए। तो ये कोई सीक्रेटिव बॉन्ड है नहीं। खैर वो अपने आप में एक स्टोरी है, अभी, अभी डाइवर्ज नहीं होते हैं, कॉन्सेप्ट पर ही फोकस रखते हैं। नॉर्मल नोट और इलेक्टोरल बॉन्ड में बस फर्क इतना होता है कि नॉर्मल नोट को कभी भी इस्तेमाल किया जा सकता है किसी भी ट्रांजैक्शन में, किसी के साथ भी, पर Electoral बॉन्ड जारी होने के पंद्रह दिन बाद तक ही इस्तेमाल किया जा सकता है और इसके बदले में कैश सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी ही ले सकती है। तो ट्रांसपेरेंसी के लिए इसको किया गया था। पर हर पार्टी को Electoral Bonds के जरिए पैसे भी नहीं दिए जा सकते। ये सिर्फ उन्हीं पार्टीज के लिए उपलब्ध है जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 के अंतर्गत लीगली रजिस्टर्ड हो और जिन्हें पिछले इलेक्शन में कम से कम एक प्रतिशत वोट शेयर उन्हें मिला हो। अब यह सवाल आता है कि इतने इलेबोरेट सिस्टम की जरूरत क्या है? अरे सीधे सीधे पैसा दे दो ना पॉलिटिकल पार्टी में, काम खत्म करो। अच्छा ठीक है, कैश की बोरियां पहले आती थी, वो मत दो, डिजिटल इंडिया तो है, यूपीआई से पेमेंट कर दो। मजाक नहीं कर रहा हूं मैं, सरकार ने खुद ही एक्चुअली यही कहा था। उन्होंने ये बेसिकली कहा था कि पॉलिटिकल फंडिंग से ब्लैक मनी हटाना है, भ्रष्टाचार हटाना है, तो उनके मुताबिक अगर ये लेन देन का काम हम डिजिटाइज कर दें तो ये सब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक जैसे उन्होंने नॉर्मल करेंसी में भी तो किया था, यूपीआई तो लाए थे ना। पर इस लॉजिक में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है।
क्योंकि असलियत यह है कि Electoral Bonds चलते भ्रष्टाचार सीमाएं तोड़ रही हैं और किसी को पता भी नहीं चल रहा है। यही है असली मास्टर स्ट्रोक की ट्रांसपेरेंसी के नाम पर सिस्टम और भी ज्यादा ओपेक हो गया है, वन साइडेड हो गया है। समझाता हूं कैसे। मेन प्रॉब्लम यह है कि बॉन्ड्स किसने खरीदा, बॉन्ड से पैसे किसको मिला, यह कोई पता नहीं लगा सकता है सिवाय एसबीआई के, क्योंकि बॉन्ड्स की खरीदी और बिक्री सिर्फ वही कर रही है। चिंटू लेकिन अगर चाहे तो वो जाकर पार्टी को बता सकता है कि उसने किस डेट पर कितने बॉन्ड्स खरीदे और किसको दिए। अब ये बात सिर्फ पार्टी, चिंटू और एसबीआई को मालूम चलेगा, पब्लिक को तब भी कुछ नहीं मालूम है कौन लेन देन कर रहा है। अब आपस में अंडरस्टैंडिंग अगर चिंटू और पार्टी कर ले, अब सोचिए चिंटू एक आम इंसान है ही नहीं, अरे ये बहुत बड़ा पूंजीपति है सोच लीजिए, या वो एक बहुत बड़ा माइनिंग कंपनी है, Chintu and Chomu private limited समझ लेते हैं। अब कंपनीज भी Electoral Bonds के थ्रू ही तो पैसे दे रही है पॉलिटिकल पार्टीज को। अब ये आंकड़ा देखिए, 95% ऑफ टोटल Electoral Bonds जो आज तक मार्केट में आई हैं वो एक करोड़ के डिनोमिनेशन के बॉन्ड्स हैं। अब आप ही बताओ कि इस देश में, जिस देश में 80 करोड़ लोग, देश की आधी जनसंख्या मुफ्त में उनको राशन देना पड़ रहा है, उनको सस्टेन करना पड़ रहा है, वो एक करोड़ के डोनेशन कौन दे रहा है पॉलिटिकल पार्टीज को? आम इंसान तो नहीं दे रहा है।
कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये?
अरे DESHBhakt पर हम कोशिश करते हैं कि सिर्फ मेंबरशिप से काम चल जाए, लेकिन 200 रुपए की मेंबरशिप लेने से पहले पेट्रियन पर और यूट्यूब पर लोग 100 बार सोचते हैं। तो ये हजार हजार करोड़ के ये जो पॉलिटिकल ये जो आ रहे हैं डोनेशंस, ये कौन दे रहा है, ये आप भी समझ सकते हैं। अच्छा, एक और आंकड़ा देखते हैं। 2018 और 2022 के दौरान corporate funding to political parties का आंकड़ा 743% बढ़ा है। 743%, यानी गांधी और भगत सिंह के देश में बड़े-बड़े पूंजीपति बड़े-बड़े पार्टीज को बड़ा-बड़ा पैसा दे रहे हैं और सब इंस्टीट्यूशंस तमाशा देख रहे हैं। और इस तमाशे को अरुण जेटली ने फर्स्ट ऑफ फरवरी 2017 को लीगल बना दिया था कुछ अहम कानूनी अमेंडमेंट्स के जरिए। तो जो कुछ भी हो रहा है बाय द वे सब लीगल है। हाँ, Supreme Court अभी छानबीन कर रही है लेकिन अभी लीगल है। इनकम टैक्स एक्ट जिसके सेक्शन 13 ए को अमेंड किया गया, Electoral Bonds में एक और लेयर ऑफ एनोनिमिटी लाया गया। अब इलेक्टोरल बॉन्ड से मिले पैसों का हिसाब रखना किसी भी पार्टी के लिए मैंडेटरी नहीं है, चाहे वो कितना भी रकम हो, हजारों करोड़ रुपए रकम हो, मुझे कोई अकाउंटिंग एक्सप्लेनेशन नहीं देना है। कंपनीज एक्ट, पहले कोई भी कंपनी अपने पिछले तीन साल के प्रॉफिट्स, मुनाफे से 7.5% तक ही डोनेशन पॉलिटिकल पार्टी को दे सकती थी, तो एक कैपिंग हुआ करती थी। पर उन्हें अपने बैलेंस शीट में यह मेंटेन भी करना होता, दिखाना पड़ता था कि कितना पैसा किस पॉलिटिकल पार्टी को दिया गया है। अब इस अमेंडमेंट के बाद ना तो ये 7.5% वाली डोनेशन कैप है और ना ही कंपनीज को बताने की जरूरत है कि उन्होंने किस पार्टी को कितना पैसा दिया है। बस ये बताना है कि टोटल में कितने Electoral Bonds खरीदे हैं।
अब सोचो, Chintu and Chomu private limited को फुल प्रोत्साहन मिल गया कि वो बिना किसी एक्सप्लेनेशन के किसी भी पार्टी को पैसा दे, और ऊपर से इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 80 जीजीबी के तहत टैक्स एग्जेम्पशन, नो पैसा नो टैक्स, मास्टर स्ट्रोक। एक और लूप होल बताता हूं। बीजेपी सरकार ने 2018 में फॉरेन कंट्रीब्यूशंस रजिस्ट्रेशन एक्ट या एफसीआरए को भी अमेंड किया। इससे हुआ यह कि फॉरेन कंपनीज का डेफिनेशन ही चेंज कर दिया गया। इस अमेंडमेंट से पहले फॉरेन कंपनीज को अगर चंदा देना होता किसी इंडियन नेशनल पॉलिटिकल पार्टी को, तो उन्हें इंडिया में कम से कम उनका एक सब्सिडरी होना जरूरी था जिसका आधा कैपिटल, आधा रेवेन्यू या आधे एसेट्स या शेयर होल्डिंग इंडिया में होता, तो कम से कम कहीं ना कहीं इंडिया का पैसा इंडियन पॉलिटिकल पार्टीज में आ रहा है। अब इस अमेंडमेंट के बाद यह सब बदल गया है, क्योंकि 2014 से पहले मिली फॉरेन फंडिंग भी foreign companies like Vedanta, Dow Chemicals या स्विट्जरलैंड बेस्ड मुंडी फार्मा, ये सब लीगल हो गया है। अब कांग्रेस भी इसमें फंसने वाली थी, तो कांग्रेस ने भी कहा हाँ, हाँ, पैसे आने दो, एफसीआरए अमेंड कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब सोचो हुआ ये कि Chintu and Chomu private limited को कोई असल की कंपनी की जरूरत ही नहीं है इंडिया में। वो कोई भी फॉरेन कंपनी का एक शेल कंपनी हो सकता है, बेनामी कंपनी हो सकता है। शेल कंपनी यानी जो कंपनी एक्चुअल में कोई धंधा ना भी हो, उसका रेवेन्यू ना भी हो, बस वो एक पैसों को पार्क करने के लिए, टैक्स बचाने के लिए एक कंपनी है, शेल। और कंपनीज एक्ट के बदलाव के कारण इस कंपनी को कोई लिमिट नहीं है अब वो कि कितना पैसा वो किसी पॉलिटिकल पार्टी में डाल सके। हाइपोथेटिकली आईएसआई हो, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी हो, इंडिया का कोई दुश्मन हो, वो इंडिया में एक शेल कंपनी खोल सकता है और सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी को फंड कर सकता है, और ये लीगली ओके भी होगा जब तक नहीं ईडी इन्वेस्टिगेट करे। या फिर देसी पूंजीपति का एग्जांपल ले लेते हैं, वो अपना हार्ड अर्न्ड पैसा पॉलिटिकल पार्टीज में क्यों इन्वेस्ट करेंगे जब तक ना उन्हें भारी रिटर्न्स, आई मीन भारी कॉन्ट्रैक्ट्स ना मिले। कपिल सिब्बल Supreme Court में कहते हैं कि यह ब्लैक मनी को व्हाइट करने का भी एक फुल सिस्टम बन गया है। उनकी माने तो इस सिस्टम में बॉन्ड इकट्ठा करने वाले लोग बन गए हैं, एग्रीगेटर्स। उनके पास एक नेटवर्क होता है जो असल केवाईसी अकाउंट्स होते हैं। अब जिसको जो भी अपना ब्लैक मनी को, क्रिमिनल मनी को घुसाना होता है, सिस्टम में व्हाइट करना होता है, इन एग्रीगेटर्स के पास जाते हैं। ब्लैक मनी बन जाता है white money with the help of electoral bonds. अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि भाई इतना कुछ कैसे बदल गया मोदी सरकार में? अरे श्योरली उन्होंने कुछ तो कंसल्टेशन किया होगा, अमेंडमेंट्स लाने से पहले कुछ तो डिस्कशन हुई होगी। आइए वो भी देख लेते हैं। Electoral bonds के प्रपोजल को सदन में लाने से पहले सरकार को आरबीआई की मंजूरी उसकी दरकार थी। तो महज पांच दिन पहले गवर्नमेंट ने आरबीआई को पांच लाइन का एक ईमेल लिखा इलेक्टोरल बॉन्ड प्रपोजल को समझाते हुए।
आरबीआई एकदम हकबग्गा, जल्दी में उन्होंने बीजेपी सरकार को वापस लेटर लिखा कि भाई ये जो प्रपोजल है हम इसका पूरी तरीके से विरोध कर रहे हैं। लेटर पर लेटर लिखा, कहा कि electoral bonds will set a bad precedent और हमारी बैंकिंग सिस्टम को यह अंडरमाइन करता है। उन्होंने यह भी कहा कि Electoral Bonds ट्रांसपेरेंट नहीं है और इसका पोटेंशियल मिसयूज भी हो सकता है। सरकार ने आरबीआई के इन कंसर्न्स को कहा देखो भाई अब तो बहुत लेट हो गया है, अब विकास में हम देरी तो नहीं कर सकते हैं। और यह भी कहा कि शायद आपको ना हमारी बात अच्छे से समझ में नहीं आई, जैसा कि नोटबंदी भी नहीं समझ में आया था एक साल पहले उससे। सदन में भी इस बिल को एक मनी बिल की तरह लाया गया, जिससे डिस्कशन की ज्यादा दरकार है नहीं। राज्यसभा को कंप्लीटली बाईपास कर दिया गया। लोकसभा में भी बैठे एमपीज को लास्ट मिनट तक भी इस बिल की पूरी जानकारी ही नहीं थी, ताकि इस पर कोई डिबेट ना हो पाए। अरे यार क्या बात कर रहे हो, आज अमृतकाल में आप सवाल जवाब का सिलसिला करोगे या विकास करोगे? इलेक्शन कमीशन तक ने भी इस बिल की 2019 तक काफी काफी तरीके से इस पे आपत्ति जताई हुई है। सरकार ने बार-बार सफेद झूठ बोला कि ईसी ने कोई कंसर्न इसके बारे में नहीं जताई है। आखिर में आरटीआई इंक्वायरी के बाद पता चला कि नहीं, यहां गलतियां हैं, गलतियां मानी भी गई हैं, पर सिर्फ गलतियां मानी गई, ईसी ने भी इस इशू को कोई एड्रेस नहीं किया। सरकार का ये पूरा वेब ऑफ लाइज, ये एक्सक्यूजेस, ये एक्सपोज भी नहीं होता अगर कुछ आरटीआई एक्टिविस्ट और जर्नलिस्ट ने इसकी जांच पड़ताल नहीं की होती। और एसबीआई सेंट्रल सरकार की कठपुतली है, ये तो सबको ही पता है। एसबीआई ने आरटीआई क्वेरीज में भी झूठ बोला था, Electoral Bonds डेटा रिलीज नहीं किया था, बीजेपी की इलेक्शन से पहले एक्सपायर्ड बॉन्ड्स को जारी किया था, स्पेशल विंडोज बनाई थी बीजेपी के इलेक्शन से पहले जिससे वो पैसा उठा पाए, और यूनिक कोड के डिटेल्स केंद्र सरकार के साथ चुपके चुपके शेयर किए। ये काफी संगीन एलिगेशंस हैं, यानी केंद्र सरकार को सब पता था कि कौन किसको पैसा दे रहा है, पर किसी और को कभी भी नहीं पता चलेगा कि किस चिंटू ने, किस माइनिंग कंपनी ने पैसे दिए सरकार को। और यही होता है Democracy का गला घोटना। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने इस सिस्टम को सिलेक्टिवली कॉन्फिडेंशियल बताया है। सरकार के लिए कॉन्फिडेंशियल नहीं है, ऑपोजिशन पार्टीज के लिए कॉन्फिडेंशियल है। Electoral Bonds 2018 में लागू हुआ था। जो राउंड ऑफ कलेक्शन था ना, जो पहला राउंड ऑफ कलेक्शन था Electoral Bonds में, उसमें बीजेपी को 95% पूरा Electoral Bonds का पैसा सिर्फ बीजेपी को मिला। अगर आप 2019-2020 की बात करें तो बीजेपी को 2500 करोड़ रुपए के आसपास बॉन्ड्स मिले, और वही नंबर 2 पायदान पर आती है इंडियन नेशनल कांग्रेस, सिर्फ 300 करोड़ के आसपास। अगर आप 2018 से 2021 के नंबर्स देखें Electoral Bonds के, माने करीबन टोटल अगर आप लगा लीजिए तो 14,000 करोड़ रुपए के Electoral Bonds, उसमें बीजेपी को 60% मिला है, कांग्रेस से 6 गुना ज्यादा। और अगर आप बाकी सारे पॉलिटिकल पार्टीज मिला लें जो कि Electoral Bonds के लिए एलिजिबल है, तो बीजेपी को उनसे तीन गुना ज्यादा पैसा मिला है। हो सकता है, हो सकता है लोगों को पार्टी इतनी पसंद हो कि भैया भर भर के डोनेशन आ रहा है, लेकिन ये आंकड़े मैं आपके सामने इसलिए रख रहा हूं जिससे आप भी समझ जाएं कि पैसे का पलड़ा किसका भारी है और किसका हल्का है और हमारे Democracy पर इसका क्या इंपैक्ट पड़ता है, ये आप खुद ही समझ सकते हैं। तीन दिन की सुनवाई के बाद अभी Supreme Court ने अभी भी अपना जजमेंट नहीं दिया है इस मैटर पर। इलेक्शन कमीशन को फंडिंग के राज जानने के लिए कुछ निर्देश भी दिए हैं Supreme Court ने। Supreme Court का वर्डिक्ट अभी जो आएगा वो काफी इंपॉर्टेंट है, सिर्फ इसलिए नहीं क्योंकि बीजेपी के पास ज्यादा पैसा मिल रहा है, लेकिन यह समझने के लिए कि ये जो पैसा मिल रहा है उसका हो क्या रहा है, इन पैसों का किस किस तरीके से इस्तेमाल हो रहा है। फ्री एंड फेयर इलेक्शन का तो Electoral Bonds ने खत्म टाटा गुड बाय कर दिया है। देखिए, आप अगर बड़े बड़े पूंजीपति करोड़ों रुपए देंगे बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज को, तो इसके सामने कोई इंडिपेंडेंट या छोटे पार्टी का ईमानदार आदमी कैसे खड़ा हो सकता है? इलेक्शन में पैसे की दरकार होती है, पैसे का बहुत बड़ा रोल है, इसको आप अवॉइड नहीं कर सकते हो। छोटी रीजनल पार्टीज को भी कोई ज्यादा पैसा नहीं मिल रहा है, सिक्सटी परसेंट तो बीजेपी ही ले गई, बाकी जो पार्टीज हैं स्टेट लेवल पर उनके पास भी कोई पावर नहीं, कोई पैसा नहीं आ रहा है। अब आप खुद ही सोचिए, Chintu and Chomu private limited किसी पार्टी को अगर खरबों रुपए देंगे तभी तो फिर उनको बड़े-बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स मिलेंगे। अगर थोड़ी बहुत जंगल काट के आदिवासी कम्युनिटीज को डिस्प्लेस करके पोल्यूशन फैला के पैसा कमाने का मौका मिलेगा तो वो देंगे Electoral Bonds. क्विड प्रो क्यो इसी को कहते हैं, पैसा दो फेवर्स लो। प्रशांत भूषण का दावा यह है कि वेदांता, जो कि एक लंदन बेस्ड कंपनी है, उसने पिछले पांच सालों में अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज को चार सौ पचास करोड़ रुपए दिए हैं थ्रू Electoral Bonds. इसके बदले में उस कंपनी को गोवा, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में कोलिंग कोल माइंस के कॉन्ट्रैक्ट मिले हैं, फेवरेबल लॉज पास किए गए हैं और रेगुलेशंस को ढीले कर दिए गए हैं। वेदांता फॉरेन कंपनी है और वो इंडिया में प्रॉक्सी कंपनी, शेल कंपनीज के थ्रू ऑपरेट कर रही है। यानी बड़ी फॉरेन माइनिंग कंपनी इंडिया में बेनामी कंपनी खोल के अपने मुताबिक सरकार को पॉलिसी चेंज कर सकती है। हम Democracy में नहीं, कंपनी राज में चल रहे हैं। पार्लियामेंट के मानसून सेशन में बीजेपी सरकार ने फॉरेस्ट कंजर्वेशन बिल को पूरी तरीके से डाइल्यूट कर दिया और माइंस एंड मिनरल्स बिल को कॉर्पोरेट माइनिंग के अनुकूल अमेंड कर दिया। हो सकता है कि बीजेपी को लगता है आदिवासी एम्पावरमेंट के लिए यह सब अच्छे स्टेप हैं, या हो सकता है कि हमारे लोकतंत्र में मोहब्बत की दुकान खुली हो या ना खुली हो, पॉलिसी की बाजार जरूर शुरू हो चुकी है। कांग्रेस ने पब्लिक में तो कहा है कि Electoral Bonds का वो बहिष्कार करते हैं, ये सिस्टम ओपेक है, स्कैम है, करप्शन हो सकता है इस सिस्टम पर। पर ऐसा लगता है कि कांग्रेस की असल दिक्कत यह है कि बीजेपी को उससे छह गुना ज्यादा पैसा मिल गया है। बीजेपी को अगर पाँच हज़ार दो सौ करोड़ मिले हैं तो कांग्रेस को नौ सौ करोड़ ही मिला है। कितना अनफेयर है ना कांग्रेस के लिए। कांग्रेस का कहना है कि वो Electoral Bonds हटा देगी, लेकिन उसका ट्रैक रिकॉर्ड इस मामले में कुछ ज्यादा अच्छा नहीं है। ट्वेंटी सिक्सटीन और फिर ट्वेंटी एटीन में एफसीआरए के अमेंडमेंट जो बीजेपी सरकार लाई थी उसमें कांग्रेस ने फुल सपोर्ट किया था, क्योंकि हाईकोर्ट के ट्वेंटी फोर्टीन वाले केस में दोनों कांग्रेस और बीजेपी गिल्टी पाए गए थे फॉरेन फंडिंग केस में।
2004 से 2015 के बीच में कांग्रेस ने भी 3000 करोड़ रुपए अननोन सोर्सेज से लिए थे। तो एक बात तो क्लियर है कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो इस सिस्टम को ठीक नहीं कर पाएगी, क्योंकि भैया देखो पैसा तो सबको चाहिए, फ्लो नहीं रुकना चाहिए। हमाम में सब भूखे हैं, सबको चाहिए पैसा, लेकिन कम से कम आपको सच्चाई जानने का तो हक है, क्योंकि अभी जो चल रहा है वो जिसका पैसा उसकी पॉलिसी वाला सिस्टम चल रहा है। फार्म लॉज, लेबर लॉज देख लीजिए, उनमें लाए गए बदलाव, माइनिंग कंपनी जंगल काट रहे हैं, प्रदूषण फैला रहे हैं, मगर आप, आप ऑड इवन करिएगा, आप फाइन भरिएगा। पॉलिटिक्स अब सीईओ के मीटिंग रूम से, पूंजीपति के इशारों से चल रही है, Democracy नहीं, पूंजीक्रेसी चल रही है भाई साहब। यहां हम लीगलाइज्ड करप्शन की यहां बात कर रहे हैं। पता नहीं अन्ना हजारे आजकल कहां चले गए हैं, पिछले 9 सालों में उनकी आवाज नहीं सुनाई देती है, क्योंकि शायद अब लोकपाल की जरूरत नहीं है। अब तक यह नहीं लेकिन हमें पता चला कि Electoral Bonds कॉन्स्टिट्यूशनल है या नहीं। इसके बावजूद 14,000 करोड़ रुपए का कारोबार हो चुका है भाई साहब, और सब देखते रह गए। यह आंकड़ा इस साल और बढ़ेगा, क्योंकि as we speak electoral bonds की बिक्री अभी भी जारी है, क्योंकि 5 स्टेट में इलेक्शंस चल रहे हैं। Supreme court ने इस पर अपनी कड़ी आपत्ति जताई, लेकिन छप्पनेश्वर के सामने किसकी चली है? इसीलिए यह आने वाला Supreme Court जजमेंट काफी अहम है, क्योंकि इससे तय होगा कि हिंदुस्तान की सरकार आम नागरिक के वोट से चलेगी या Chintu and Chomu private limited के नोट से। Electoral bonds है कॉम्प्लिकेटेड, और इसीलिए शायद सरकार भी इस मामले पर बाजी मार गई है, क्योंकि हम लोग ये समझने की कोशिश नहीं करते हैं। आशा करता हूं कि इस एपिसोड से कम से कम Electoral Bonds थोड़ा सा और क्लियर हुआ होगा। अ, अब हम DESHBhakt पे तो Electoral Bonds नहीं इशू कर सकते हैं, लेकिन आप हमारे मेंबर बन सकते हैं in a very transparent manner via patreon dot com, या फिर यूट्यूब पर मेंबर बन सकते हैं। अनफॉर्चुनेटली आज तक हमने एक पैसा भी ग्रांट्स में या बॉन्ड्स में नहीं लिया, हमारे मेंबर्स ही हमें अलाइव रखते हैं, हमारी एड रेवेन्यू ही हमें अलाइव रखती है। तो अगर आप चाहते हैं, अगर आप कर सकते हैं, तो जरूर एक मेंबर बनिए और हमें सपोर्ट करिए ऑन patreon dot com slash deshbhakt, या फिर नीचे यूट्यूब पर ज्वाइन बटन दबाकर आप एक एनुअल अल्टीमेट DESHBhakt MEMBER भी बन सकते हैं, जिनकी वजह से हम ऐसे एपिसोड्स, इन डेप्थ एपिसोड्स भी बना सकते हैं। Many thanks for watching.